हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक. मुझसे एक सवाल बार बार किया जाता है कि मनीष भाई, आप स्टॉक मार्केट में लगातार प्रॉफिटेबल कैसे हो? वो कौन सी ताकत है, वो कौन सी शक्ति है जो आपको हमेशा मोटिवेट रखती है? आज के इस वीडियो में इसी चीज को समझने की कोशिश करेंगे। हमारा पर्सनल लाइफ हो या फिर प्रोफेशनल लाइफ, अगर हमें अपने जिंदगी में सक्सेसफुल होना है तो एक चीज का ध्यान रखना, आपके साथ आपके पेरेंट्स, आपके माँ और बाप, इन दोनों का आशीर्वाद होना बहुत जरूरी है। माता पिता का आशीर्वाद अपने बच्चे को मौत के मुंह से वापस लेके आ सकता है। माता पिता का आशीर्वाद कितना पावरफुल है, उसमें कितनी शक्ति है, इस चीज को समझाने के लिए मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाऊंगा। गुजरात के खंभात के एक व्यापारी की ये एक सत्य घटना है। उनका मृत्यु का समय आया तो उन्होंने अपने एकमात्र पुत्र धनपाल को बुलाकर बोला, बेटा मेरे पास बहुत ज्यादा संपत्ति नहीं है जिसको मैं विरासत में दूं, पर मैंने जीवन भर सच्चाई से काम किया है, तो मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि तुम जीवन में बहुत सुखी रहोगे। अगर तुमने धूल को भी हाथ लगाया तो सोना बन जाएगा। जो व्यापारी थे, जो उनका लड़का था, अपने माता पिता की बहुत सेवा करते थे। उन्होंने कभी नहीं बोला कि आप लोगों ने मेरे लिए क्या किया, आपने मेरे लिए कुछ भी नहीं छोड़ा। वो सिर्फ इतना बोलते थे कि मुझे बस आपका आशीर्वाद चाहिए। अपने पुत्र की इसी भक्ति से, इसी सेवा से खुश होकर मरते समय उन व्यापारी ने यही आशीर्वाद दिया कि आप अगर धूल को भी हाथ लगाओगे तो सोना बन जाएगा। बेटे ने सिर झुकाकर पिताजी के पैर छुए। पिता ने सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिया और संतोष से अपने प्राण त्याग कर दिए। अब घर का खर्च बेटे को ही संभालना था। उसने एक छोटी सी ठेला गाड़ी पर अपना व्यापार शुरू किया। धीरे धीरे व्यापार बढ़ने लगा। एक छोटी सी दुकान ले ली, व्यापार और बढ़ गया। अब नगर के धनी लोगों में उसकी गिनती होने लगी। उसको विश्वास था कि ये सब मेरे पिता के आशीर्वाद का ही फल है, इसलिए उनकी वाणी में बल था और उनके आशीर्वाद फलीभूत हुए और मैं सुखी हुआ। उसके मुख से एक ही बात बार बार निकलती थी कि मेरे पिता के आशीर्वाद का फल है। एक दिन एक मित्र ने पूछा, तुम्हारे पिता में इतना बल था तो वो स्वयं संपन्न क्यों नहीं हुए, वो क्यों नहीं सुखी हुए? धर्मपाल ने कहा, मैं पिता की ताकत की बात नहीं कर रहा, मैं उनके आशीर्वाद के ताकत की बात कर रहा हूँ। ऐसा करते करते कई साल बीत गए। वह विदेशों में व्यापार करने लगा। जहां भी व्यापार करता उससे बहुत लाभ होता। उसकी सफलता से उसके जो मित्र हैं वो जलने लगे। उन्होंने सोचा कि कुछ ऐसा तरकीब दिया जाए जिससे इसको बहुत नुकसान हो। तो उसके बहुत सारे जो दोस्त थे उन्होंने मिलकर उसको एक सलाह दी। उसने बताया कि तुम एक काम करो, भारत में लौंग खरीदो और जहाज में भरकर अफ्रीका के जंजीबार में जाकर बेचो। वहां पे बेचने से जो मुनाफा होगा बहुत बड़ा होगा। समझने वाली बात यह है कि जंजीबार जहां पे खुद लौंग बनता है, वहां से लोग भारत में लौंग लाते हैं और यहाँ से 10 से 12 गुना भाव पे बेचते हैं। अब भारत से लौंग खरीदकर जंजीबार में बेचना ये कहीं से भी लॉजिकल नहीं था। धर्मपाल ने तय किया कि मैं भारत में लौंग खरीदकर जंजीबार खुद लेकर जाऊंगा और देखता हूं कि जो मेरे पिता का आशीर्वाद है वो कितना साथ देता है। नुकसान का अनुभव लेने के लिए उसने भारत में लौंग खरीदे और जहाज में भरकर खुद उनके साथ जंजीबार द्वीप पहुंचा। जंजीबार में सुल्तान का राज था। धर्मपाल जहाज से उतर के लंबे रेतीले रास्ते पे जा रहा था वहां से व्यापारियों से मिलने।
उसे सामने से सुल्तान जैसा व्यक्ति जो वहां का राजा था पैदल सिपाहियों के साथ आता हुआ दिखाई दिया। उसने किसी से पूछा, ये कौन है? उन्होंने कहा, ये सुल्तान है। सुल्तान ने उसको सामने देखकर उसका परिचय पूछा। उसने कहा, मैं भारत के गुजरात के खंबात का व्यापारी हूँ और यहाँ पे व्यापार करने आया हूँ। सुल्तान ने उसको व्यापारी समझकर उसका आदर किया और उससे बात करने लगा। धर्मपाल ने देखा सुल्तान के साथ सैकड़ों सिपाही हैं, परंतु उनके हाथ में तलवार, बंदूक आदि कुछ भी न होकर बड़ी बड़ी छलनियां हैं। उसको आश्चर्य हुआ। उसने विनम्रतापूर्वक सुल्तान से पूछा, आपके सैनिक इतनी छलनी लेकर क्यों जा रहे हैं? सुल्तान ने हंसकर कहा, बात यह है कि आज सवेरे मैं समुद्र तट पे घूमने आया था, तब मेरी उंगली में से एक अंगूठी यहाँ कहीं निकलकर गिर गई। अब रेत में अंगूठी कहाँ गिरी पता नहीं, तो इसलिए मैं इन सैनिकों को साथ लेकर आया हूँ। ये रेत को छान कर मेरी अंगूठी उसमें से तलाश करेंगे। हम कब से अपनी अंगूठी को ढूंढ रहे हैं, लेकिन वो अंगूठी हमें मिल नहीं रही है। धर्मपाल ने कहा, अंगूठी बहुत महंगी होगी। सुल्तान ने कहा, नहीं, उससे बहुत अधिक कीमत वाली अनगिनत अंगूठी मेरे पास है और वह अंगूठी एक फकीर का आशीर्वाद है। मैं मानता हूं कि मेरी सल्तनत इतनी मजबूत और सुखी उस फकीर के आशीर्वाद से है, इसलिए मेरे मन में उस अंगूठी का मूल्य सल्तनत से भी ज्यादा है। इतना कह के सुल्तान ने फिर पूछा कि आप इस बार कौन सा माल लेकर आए हो? धर्मपाल ने कहा, लौंग। सुल्तान के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। यह तो लौंग का ही देश है सेठ, यहाँ लोग लौंग बेचने आए हो। यह तो लौंग का ही देश है, यहाँ से लोग लौंग खरीदने आते हैं। आपको यहाँ पे बेचने की सलाह किसने दे दी? जरूर वो कोई आपका दुश्मन होगा। यहाँ तो एक पैसे में मुट्ठी भर लौंग मिलते हैं, यहाँ लौंग को कौन खरीदेगा और तुम क्या कमाओगे? धर्मपाल ने कहा, मुझे यही देखना है कि क्या यहाँ भी मेरे पिता का आशीर्वाद मेरा साथ देता है या नहीं देता है। मैंने अपने पिता के आशीर्वाद से आज तक जो भी धंधा किया है उसमें मुनाफा ही हुआ है। अब मैं ये देखना चाहता हूँ कि उनके आशीर्वाद यहाँ भी फलते हैं या नहीं। सुल्तान ने पूछा, पिता का आशीर्वाद, इसका क्या मतलब है? धर्मपाल ने कहा, मेरे पिता सारे जीवन ईमानदारी से काम करते रहे, परंतु धन नहीं कमा सके। उन्होंने मरते समय मेरी सेवा से प्रसन्न होकर मेरे सिर पर हाथ रखकर आशीर्वाद दिए थे कि बेटा, तेरे हाथ में धूल भी सोना बन जाएगी। ऐसा बोलते बोलते धर्मपाल नीचे झुका और जमीन की रेत से एक मुट्ठी भरी और सुल्तान के सामने मुट्ठी खोलकर उंगलियों के बीच में से रेत नीचे गिरा दी। धर्मपाल और सुल्तान दोनों के आश्चर्य का ठिकाना नहीं रहा। उसके हाथ में हीरे की वही अंगूठी दिख रही थी जो सुल्तान की थी और गुम हो गई थी। अंगूठी देखकर सुल्तान बहुत खुश हो गया। धर्मपाल ने कहा, फकीर के आशीर्वाद को भी वही भगवान सच्चा करते हैं। सुल्तान और खुश हुआ, धर्मपाल को गले लगाया और कहा, सेठ, आज जो तू मांगेगा मैं दूंगा। धर्मपाल ने कहा, आप सौ वर्ष तक जीवित रहो, प्रजा का अच्छी तरह से पालन करो, प्रजा सुखी रहे, इसके अलावा मुझे कुछ नहीं चाहिए। सुल्तान और अधिक खुश हो गया। उसने कहा, मैं तुम्हारा सारा माल आज खरीदता हूँ, तुम्हारी मुंह मांगी कीमत दूंगा। धर्मपाल ने वहां भी जो उस चाहिए था वहां से मिला। आते समय सुल्तान ने उसको और भी बहुत सारी संपत्ति उसे गिफ्ट में दिया। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है कि माँ बाप का अगर आशीर्वाद हो तो दुनिया की कोई भी ताकत तुम्हें कहीं भी पराजित नहीं होने देगी। पिता और माता की सेवा का फल निश्चित रूप से मिलता है।
आशीर्वाद जैसी और कोई भी संपत्ति नहीं है। बालक के मन को जानने वाली माँ और भविष्य को संवारने वाले पिता, यही दुनिया के दो महान ज्योतिषी हैं। अपने बुजुर्गों का सम्मान करें, यही भगवान की सबसे बड़ी सेवा है। लेकिन आज के इस युग में सब कुछ उल्टा हो रहा है। जैसे ही माँ बाप वृद्ध होते हैं, उनको वृद्धा आश्रम में भेज दिया जाता है। ये सब जो संस्कृति है, ये कहाँ से आई? निश्चित ही ये भारत की संस्कृति नहीं है। माँ बाप अपने बच्चे को जन्म देते हैं तो ये सोचते हैं कि मैं एक पौधा लगा रहा हूँ, ये जब पौधा बड़ा होगा तो मैं इसके छाये में रहूंगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जब वही बच्चा, वही प्लांट बड़ा होता है तो उसके माँ बाप उसको बोझ लगने लगते हैं। ऐसा नहीं करना है। आप अपनी जिंदगी में चाहे कितना भी व्यस्त रहें, थोड़ा सा समय अपने माँ बाप के लिए निकालना है। और यही आशीर्वाद है, यही ये ताकत है जो मेरा हमेशा हेल्प करती है, मुझे हमेशा जिंदगी में आगे बढ़ने में मेरी सहायता करती है। Thank you so much.